तो आप देख सकते हैं कि मैंने कव प्लाजो कर लिया है इसकी जानकारी में इस वीडियो में देने वाली हूं और इसका मेजरमेंट आपको मैं बता देती हूं बहुत छोटी साइज है आप किसी का भी प्लाजो अराम से कटिंग कर सकते हैं और उसमें इस तरीके से जो यहां पर बैटने पर हमें प्रॉब्लम होती है आसन में तो आपको प्रॉब्लम आने वाली नहीं है इस दम पर्फेक्ट फिटिंग आएगी कमफिटेबल रहेगा तो किस मैथड से मैंने इस कटिंग किया है आप इसे जरूर देखिए पूरी वीडियो देखिए बहुत ज्यादा बड़ लंबी वीडियो नहीं है लेकिन आपके हेल्फ पूर में बहुत थे आएगी तो चलिए हम वीडियो स्टाट करते है और लाइक जरूर करिएगा वीडियो को चैनल को सब्सक्रा करिएगा तो यह मेरे पास 10 मेटर कपड़ा है मैं इसका प्लाजो बनाने वाली हूं साधा ब्लाजो और इसका मेजर्मेंट आप बता दिती हूं में 36 इसकी पूरी लंबाई है और सीट 30 इंच बॉटम 20 कमर इसकी 26 इंच है लेकिन कमर का यूज सिर्फ प्लाश्टिक लगात में घड़ी करना है तो देखिए एक कप्रे को पहले मैं एक फोल्ड में करूंगी यह देखिए दो हो गया इस तरीके से अब इससे एक फोल्ड और करना इस तर ऐसे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां उपर में एक दो इंच का इंच यहां से दो इंच पे अगर आपके लाश्टिक को ज्यादा चोड़ी है तो आप 2 इंच भी ले सकते हैं तो मैंने दो इंच पे निसान लगाया इसे सीधी लाइन मारने इस तरीके से अब इध्यान रखिएगा कि जो फोल्डेट पार्ट होगा वह आपके अपने साइड में रखना है मतलब इस तरफ रखना है और जो खुली साइड होगी वह सामने की तरफ जाएगी अब क्या करेंगे हम सीध को देखेंगे तो सीध हमारा तीस है तो तीस को हम तीन भाग में डिवाइट करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह मेरा तीस आया तो तीस को हम इस तरीके से फोल करेंगे तो यह देखिए तो यह हमारा दस आया यहां से हम दस इंच पर निसान लगाएंगे यह बहुत छोटी साइज है यहां से आप इसे हमें सीदी लाइन मारेंगे तो यह हमारी हो गई आसन की लंबाई अब यहां से क्या करना है सीट का चोथा भाग तो साड़े साथ आएगा उसमें डेड़ इंच प्लस करेंगे यह देखिए डेड़ इंच प्लस किया पर इससे सीदी लाइन मारने ही यहां से सीदी लाइन मारने क तो इसलिए में तीन इंच करती हूं क्योंकि तीन इंच करने से जो है कि बैठने में आपको प्रब्लम नहीं होगी फिटिंग बहुत अच्छा आने वाला है जड़ा सभी आपको खिचाव नहीं आएगा यह काटिंग करके देखिए फिर आप जरू कहेंगे कि इतना बेहतरिन मतुत अब शाहिसे सेंग आयह अब पूरी लंबड ऐ का निसान लगए है तो पूरी लंबाइ हमारी यहां से इसमेजर करेंगे का दाब टू वूर्टिे दों अधिक्स्त compare दिना थिक्स गोल्ना की पत्तिक यहां से कि यहां से आप बॉटम का निसान लगाएंगे तो बॉटम जैसे की पी से तोस्का अधर वदर उसमें एक इंच मार्जिंग कर देंगे और यहां से हम सीधा मिला देंगे इस तरीके से टेप को रखेंगे और सीधी लाइन हम ना देंगे तो देख सकते हैं कितनी आसानी से प्लाजो के ड्रक्टिंग भी हो गई है और इसकी फिटिंग तो बहुत अच्छे आने मालिया बिरूब एक बाट राइक करिएगा फिर उसे कमेंट करिएगा कितना बैतरीन तरीका आपने पताया है मैं गैरेंटी के साथ के तो आपका प्ला यधिलigon कर दो झड़िया वोका लों कर दोटिए युटब्पड़गब हुट प्लाइचिएक तो ल क्मालिश度 कले हैं घुटब्बड़गदा कितना चर श Cl приехव उसस कॉटब पं़ड़ ऊब हैं आपका रिवह से समुटब़ब़ब मैं लोग्वश बहुत बहुत अच्छा बने गागा अगर आपकी ज्पेड़ा भड़ उसके लिए हम यहां पर साड़े तीन इंच कर देंगे बाकी तो यह पर्फेक्ट आने माला इसकी कोई आप एंसर मत लीज़िएगा इसी मैजरमेंट से तरीके से कटिंग करिएगा तो चलिए हमने एंस सिलाई का वीडियो जरूर अप्लूट करूंगी उसको भी आप देखिएगा किस तरीके से सिलाई करते हैं पूरा लास्टिक बढ़ डालना में बताऊंगे पूरा सेटिंग इसका सिलाई बताने वाले में कम्प्लीट तो उसे भी आप जरूर देखिएगा तो चलिए मिलते है में नेश्टी वीडियो में